हेलो फ्रेंड्स आप सभी लोगों का हमारे चैनल पर एक बर फिर से बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोप पराउंड की रेजिस्ट्रेशन से रिलेटेड लेकर और फीर्फेंड के लेकर की बहुत से स्टुडेंड्स को डाउट था की फीरीफेंड हमारा कब तक हो जाएगा इस से रिलेटेड बहुत से क्यूरिस मेरे को आ रही थी तो फिर फंट से लेकर कि इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के अंड तक देखते रहेगा Actually मैं आपको बता दूँ कि कल एक नोटिस जारी किया गया था Official Website पर MCC की Official Website पर नोटिस जारी किया गया थे इस से रेलेटे तो वह आप लोगों को बताता हूँ So guys यह हमने वो नोटिस ओपन कर लिया है Official Website से डाउनलोड करने के बाद Guys सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं अपने Instagram पर और वहाँ पर follow करके वहाँ पर direct doubt पूछे वहाँ पर Instagram पर आपको और भी काफी interesting चीजे मैं post करता रहता हूँ जो आप लोगों को काफी motivate करती है कुछ करने के लिए तो आप लोग मेरे को follow कर सकते हैं Instagram पर भी तो चलिए आज के topic पर मैं आप लोगों को बताता हूँ सारी चीजे तो देखें यहाँ पर basically जो notice आया तो उसमें क्या दिया हुआ था उसमें दिया हुआ था कि यह उपर वाली चीज़ तो फालतु की दी हुई थी नीचे जो दी थे candidates में also be noted note that refund if any of the above mentioned category of candidates will be refunded only after the completion of the counselling candidates registered for mouth up round are also eligible for refund as per the counselling scheme so यहाँ पर साफ साफ उन्होंने कह दिया है कि आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपकी जो fees है वो जब counselling खतम हो जाएगी M round की मौप राउंड की counselling खतम हो जाएगी over हो जाएगी तो आप लोगों को यह fee है जो refund कर दी जाएगी M round तक की और जो previous round हुए है वो भी आप लोगों की जो fee है वो refund कर दी जाएगी तो आप लोग fee refund की tension मत कीजे जो भी उन्होंने condition starting में दी थी कि आप लोगों को इतना जमा करना पड़ेगा फिर आप लोगों इतनी refund कर दी जाएगी उसके according वो आप लोगों की fee refund कर देंगे actually बहुत से students को doubt हो रहा तक की rounds complete हो चुके हमें अभी तक अपनी fee refund नहीं मिला है अभी तक अपना fee refund नहीं मिला है तो वो लोग काफी comment करके मैं एक उसे पूछ रहे थे तो hope आप लोगों के doubt clear हो गए होंगे कि आप लोगों को fee refund कर दी जाएगी और यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूँ कि महाराश्टरा का week यहाँ पर counseling स्टार्ट हो चुकी है उसकी details मैं जल्दी upload कर दूँँ अपने channel पर video बना करके so guys इस video में इतना ही आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद